हम सभी चाहते हैं कि हमारा दिमाग तेज हो और बढ़ती उम्र का बुरा असर हमारे दिमाग पर ना हो। सोचिए अगर आप इस टारगेट को सिर्फ टेस्टी खाना खाकर अचीव कर सके तो कैसा रहेगा। जी हाँ, ये सच है कि आप टेस्टी खाना खाकर भी अपने दिमाग को तेज और ताकतवर बना सकते हैं। बस ज़रूरत है आपको सही खाना खाने की, और आपको क्या खाना चाहिए उसका जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। पर हम आगे बढ़ें उससे पहले मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मेरे चैनल से लगातार अपडेट मिलते रहें। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। हल्दी। हल्दी में करक्यूमिन नाम का एक एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि दर्द और शरीर में सूजन को आराम देता है। रिसर्च से ये भी पता चला है कि इस एंटीऑक्सीडेंट से अल्जाइमर के मरीजों को भी बहुत फ़ायदा पहुंचा है। आपको यहाँ ये बात शायद अजीब लगे, लेकिन ये भी सच है कि कई बार दिमाग में भी कचरा जमा हो जाता है और करक्यूमिन नाम का ये एंटीऑक्सीडेंट उसे भी साफ करने का काम करता है। इसके अलावा ये एंटीऑक्सीडेंट दिमाग की कोशिकाओं के बनने में तेज़ी लाता है, जिससे दिमाग तेज होता है और चीज़ों को याद रखने की कैपेबिलिटी बढ़ जाती है। तो अगर आप अपने खाने में हल्दी का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो अब भी देर नहीं हुई है, आप इसे आज से ही इस्तेमाल करना शुरू कर दीजिए। और हल्दी का इस्तेमाल करने से आपको किसी भी तरीके का नुकसान नहीं होगा, बशर्ते आप इसे अपने कपड़ों पर ना गिराएं, क्योंकि हल्दी का दाग आसानी से नहीं निकलता। फूल गोभी। फूल गोभी के बारे में लोगों की अलग-अलग राय हो सकती है, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि गोभी आपके दिमाग को तेज करने में भी मदद कर सकती है। गोभी में बी कॉम्प्लेक्स विटामिन के आधार पर बना हुआ घटक कॉलिन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो कि दिमाग को तेज करने में मदद करता है और उम्र बढ़ने पर आपकी याददाश्त को भी बेहतर बनाए रखता है। रिसर्च के लिए कुछ वैज्ञानिकों ने ऐसे जानवरों को यही घटक दिया जिनके बच्चे होने वाले थे। उसके बाद जब वैज्ञानिकों ने नतीजों की जांच की तो उन्होंने पाया कि होने वाले बच्चों के दिमाग तेज़ी से काम करने लगे थे, वो भी बिना किसी नुकसान के। खोजकर्ताओं का मानना है कि गोभी हर व्यक्ति का दिमाग तेज करने में मदद कर सकती है और गोभी एक ऐसी सब्जी है जो कि सभी के लिए अवेलेबल है, हम लोग सभी खाते हैं, तो इससे किसी को कोई नुकसान नहीं हो सकता। तो इसलिए आप गोभी को खाइए और अपने दिमाग को तेज़ बनाइए। अखरोट। ओमेगा थ्री फैटी एसिड सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, ये तो हम सभी जानते हैं। वैज्ञानिकों ने चूहों पर खोज करी तो ये भी पाया कि ओमेगा थ्री फैटी एसिड उम्र बढ़ने के कारण जो दिमागी नुकसान होते हैं उन दिमागी नुकसानों को भी ठीक कर सकता है। ये ओमेगा थ्री फैटी एसिड अखरोट में भरपूर मात्रा में मिलता है। उसके साथ ही अखरोट में बहुत अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट भी पाए जाते हैं, जो कि आपकी उम्र को बढ़ने से रोक सकते हैं और आपको हेल्दी भी रख सकते हैं। अखरोट में डीएचए नाम का घटक भी भरपूर मात्रा में होता है, जो कि न केवल दिमाग की कोशिकाओं की मरम्मत करता है बल्कि आपके दिमाग को तेज भी करता है। और मुझे ये बताने की कोई ज़रूरत नहीं है कि अखरोट खाने से आपको किसी भी तरीके का नुकसान नहीं होगा। इसका असर बच्चों और बड़ों सभी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो आप खुद भी अखरोट खाइए, अपने बच्चों को भी खिलाइए और सभी का दिमाग तेज बनाइए।
काबुली चना। दिमाग को तेज करने के लिए मैग्नीशियम बहुत ज़रूरी होता है और काबुली चने में इसकी भरपूर मात्रा होती है। मैग्नीशियम दिमाग की कोशिकाओं में जानकारी को तेज़ी से आगे बढ़ाने में मदद करता है। उसके साथ ही ये दिमाग में खून की नलियों को भी आराम देता है, जिससे दिमाग में खून का बहाव पर्याप्त मात्रा में बना रहता है और दिमाग हेल्दी रहता है। इसके साथ ही इसमें बहुत अच्छी मात्रा में प्रोटीन भी पाया जाता है, जो कि आपको हेल्दी रखने में बहुत मदद कर सकता है। और काबुली चने को आप उबाल कर खा सकते हैं, इसकी सब्जी बना बना सकते हैं, बर्गर बना सकते हैं, सलाद बना सकते हैं, या फिर आप इसे कोई दूसरा टेस्टी व्यंजन बना सकते हैं, जो कि आपको भी पसंद आएंगे, आपके बच्चों को भी। यानी कि आपके घर में कोई भी इसे खाने से ना नहीं करेगा और सभी का दिमाग भी बढ़ेगा। खसखस। दुनिया में बहुत कम ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपके दिमाग की मेम्ब्रेन बनाने में मदद करती है और खसखस उनमें से एक है। इंदौर के मशहूर खोजकर्ता डॉक्टर ए बी शिरवानी ने अपनी रिसर्च में इस बात को साबित किया है कि खसखस दिमाग को बढ़ाने में बहुत मददगार होती है। डॉक्टर शिरवानी को उनकी खोजों के लिए राष्ट्रपति पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है, तो आपको उनकी बातों पर भरोसा न करने की कोई वजह नहीं मिलेगी। अगर आप अपने बच्चों को खसखस का हलवा खिलाते हैं तो इससे उनका दिमाग तेज होगा, वो बातों को याद रख पाएंगे, उनकी सेहत भी अच्छी रहेगी। और खसखस टेस्ट में बहुत अच्छी होती है, इसके लिए आपके बच्चे इसे खाने से ना भी नहीं करेंगे। बादाम। वैसे ये बात बताने की ज़रूरत नहीं है कि दिमाग को तेज़ करने में बादाम बहुत असरकारक होती है। आज भी घरों में बड़े बुजुर्ग आपको यही सलाह देते हैं कि दिन में कुछ बादाम ज़रूर खा लेना चाहिए, क्योंकि इससे दिमाग तेज़ होता है और शरीर भी स्वस्थ रहता है। बादाम में बहुत अच्छी मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है और इससे जो फ़ायदे मिलते हैं वो अभी मैं आपको बता ही चुका हूँ। इसके साथ ही विटामिन ई और विटामिन बी सिक्स भी इसमें भरपूर मात्रा में होता है, जो दिमाग की कोशिकाओं को स्वस्थ और जवान बनाए रखने में मदद करता है। इसमें जिंक और प्रोटीन भी काफ़ी होता है, जो आपके शरीर को हेल्दी और दिमाग को चुस्त बनाए रखने में मदद करता है और आपको खुश भी रखता है। तो आप चाहें तो बादाम को कच्चा खाएं, इसका हलवा बनाएं, सुबह के नाश्ते में शामिल करें, पर बादाम को खाएं ज़रूर, अपने दिमाग को बढ़ाएं ज़रूर। मांस। अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो फिर बिना चर्बी वाला नर्म लाल मांस आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है। इसमें बहुत अच्छी मात्रा में विटामिन बी ट्वेल्व होता है, जो कि दिमाग को तेज करता है। वैज्ञानिकों ने खोज के दौरान ये भी पाया है कि जिन लोगों में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी होती है, वो किसी भी दिमागी परीक्षा में हमेशा ही पीछे रह जाते हैं। और उन्होंने ये भी पाया है कि ऐसे लोगों के दिमाग का साइज आम लोगों के मुकाबले छोटा होता है, जो कि ये बताता है इस विटामिन की कमी से दिमाग सिकुड़ भी जाता है और उसके बाद धीमे काम करने लगता है। तो अगर आप नॉनवेज खाने के शौकीन हैं तो कोशिश करिए अपने खाने में बिना चर्बी वाला लाल मांस शामिल करने की, ताकि आपका दिमाग तेज हो सके और आप हेल्दी भी रह सकें। इसके साथ ही आपको यहाँ एक वीडियो और दिख रहा है जो कि आपको दिमाग तेज करने में आपकी काफ़ी मदद कर सकता है, तो उस वीडियो को भी प्लीज़ देखिए और आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, क्योंकि खोज से ये बात भी साबित हुई है कि अगर आप किसी जानकारी को दूसरों के साथ बांटते हैं तो वो आपको ज़्यादा देर तक याद रहती है और ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाती है। तो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अब कर लीजिए और लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you very much.